फातिमा सनाशेख नहीं करना चाहती शादी बताया ये बड़ा कारण बलेवुड की मशूर अभिनेत्री फातिमा सनाशेख को आप आने वाले दिनों में फिल्म सूरज पर मंगलवार भारी में देखने वाले है जिसका ट्रेलर, टीजर और पोस्टर कुछ समय पहले ही रिलीज किया गया है फिल्म का ट्रेलर सामने आने के बाद दर्शक इस फिल्म को देखने के लिए उत्साहित हो रहे है हाला कि फिल्म को रिलीज के लिए आपको थोड़ा इंतजार करना होगा फातिमा सनाशेख की फिल्म सूरज पर मंगलवार भारी की पूरी कहानी शादी के इर्द गिर्द बनी गई है जिसमें फातिमा सनाशेख के आलावा मनोज बाजपई और दिलजीत दोसांज नजर आने वाले है फिल्म में फातिमा सनाशेख मनोज बाजपई की बेहन होती है वहीं दिलजीत दो सांज प्रेमे का होती है इन तीनों के बीच फिल्म में मजेदार किसा है जो रिलीज के बाद ही पता चलेगा हाला कि हाल ही में जब फातिमा सनाशेख से उनकी शादी को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने क्या जवाब दिया आए ये जानते है फातिमा सनाशेख रियल लाइफ में शादी जैसी चीजों पर विश्वास नहीं करती है उनका कहना है कि अगर किसी के साथ रहना है तो उसके लिए किसी डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं है साथ ही फातिमा सनाशेख ने कहा कि वो कभी भी शादी नहीं करेंगी शादी के सवाल पर फातिमा सनाशेख ने कहा कि कोई टेक नहीं है मेरा मैं अभी बच्ची हूँ